इस वक्त की बहुत बड़ी खबर टीम इंडिया की शर्मनाख हार हुई है दस विकेट से टीम इंडिया हार गई है फाइनल में टीम इंग्लेंड पहुची भारती 20 वर्ल कप से बाहर सेमी फाइनल इंग्लेंड ने दस विकेट से टीम इंडिया को हरा दिया है अब रविवार तो पाक इंग्लेंड में फाइनल मुकाबला होगा टीम इंडिया के लिए किसमत एक बार फिर से धोका दे गई भारत ने इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए 178 का स्कोर बना लेकिन इंग्लेंड के बल्लेबाजों ने ऐसा धोका दिया कि भारते बॉलर्स ने पूरी ऐसे दर्शक से लगातार चेयर कर रही थे टीम इंडिया को लेकिन अब जो है टीम इंडिया के समर्थकों के चेहरे लटके हुए है मायूस है क्योंकि टीम इंडिया टी ट्वेंटी वल्लकप से बाहर हो चुकी है टीम इंडिया की शर्मनाग हार पर हर कोई मायू से 10 विकेट से टीम इंडिया हारी है और फाइनल में टीम इंगलेंड पहुँच गई है भारत T20 वर्ल कप से बाहर हो चुका है सैमी फाइनल में इंगलेंड ने भारत को 10 विकेट से हराया है अब रविबार को पाकिस्तार और इंगलेंड के बीच फाइनल मुकाबला खेला जाएगा बड़ी ख़बर इस वक्त की लेकिन सवाल ये है कि आखिर कहार टीम इंडिया ने गलती की है रोही शर्मा की कप्तानी उमीदे बहुत ज्यादा जिस तरह से पूरी सीरीज ये देखी गई टीट्वेंटी के सारे मैच भारत के देखे गई बहुत अच्छे फाइनल में भारत खेल रहा था और इसी बलबूते सामी फाइनल में पहुचा लेकिन सामी फाइनल में इंग्लैंड के आगे टीम इंडिया ने गुटने टेक दिये है टीम इंडिया के लिए किस्मत एक बार फिल से धोका दे गई है बहुत सारी उम्मीदे भारते दर्शकों को थी टीम इलिया से लेकिन सारी उम्मीदे अब चकना चूर हो चुकी है जो सपना भारत देख रहा था टी ट्वेंटी के फाइनल में मैच खेलने का वो सपना तूट चुका है भारत दस विकेट से हाट चुका है और भारत ने अब टी ट्वेंटी के सेमी फाइनल में जो जगा बनाई थी वो पूरी तरह से खत्म हो चुकी है भारत टी ट्वेंटी वर्लकप से बाहर हो चुका है झाल झाल झाल